नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्ण, आप देख रहे हैं medical guruji YouTube चैनल को। आज हम बात करेंगे zalim lotion के बारे में। ये लोशन उन माता बहनों, उन भाइयों के लिए जिन्हें पुराने से पुराने दांत, खाज, खुजली की समस्या रहती हो, लाल लाल चकते रहते हो, धूप में जाते हैं, चेंटी सी खाती हैं, छोटे छोटे दाने से निकल आते हैं, पुराने से पुराना चर्म रोग रहता हो, फोड़े फुंसी रहते हो, हर तरह की आप ट्यूब लगा चुके हैं लेकिन आपके दांत, खाज, खुजली जा नहीं रहे हैं, आपने काफी ज्यादा ट्यूबें इस्तेमाल कर ली हैं, आप हल्के से बाहर निकलते हैं, आपको चेंटी से खाने लगते हैं, छोटे छोटे दाने उभर आते हैं, छोटे छोटे चकते बन जाते हैं, लाल लाल रिंग्स बन जाती है, रिंग वॉर्म की समस्या रहती है, सोराइसिस की समस्या रहती है, या फिर आपको एथलीट हैं, आप रेस वगैरह करते हैं, आपके जो पैरों में दांत बन चुका है, अंगूठे के बीच में, उंगलियों के बीच में दांत बन चुका है, वो जा नहीं रहा है, तो वीडियो आपके लिए है। वीडियो को अंत देखना ना भूलें ताकि आप इस zalim lotion के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएं और इसका अधिक से अधिक लाभ उठा पाएं। जो भी हमारे चैनल medical guruji पर नए सब्सक्राइबर्स आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली सभी मेडिकेशन वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। सबसे पहले बात करते हैं zalim lotion की कंपनी के बारे में। इसे किस कंपनी ने बनाया है? इसे ओरिएंटल लाइफ साइंस कंपनी ने बनाया है। अब बात करते हैं कंपनी ने इसके अंदर क्या क्या चीजें डाली हुई हैं और किन सॉल्टों से मिलकर बनी होती है। कंपनी ने इसके अंदर आयुर्वेदिक सॉल्ट मिलाए हुए हैं, ये आयुर्वेदिक तरह के सॉल्टों से मिलकर बनी होती है। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरह से आपको कांच की ये डिब्बी देखने को मिलेगी, ये आपको बाहर निकालनी है पैकेट के अंदर से, और फिर आपको क्या करना है कि इस पैकेट को फाड़ना होगा क्योंकि सारी डिटेल होती है वो इसके अंदर लिखी रहती है। zalim lotion दांत, खाज, खुजली और उसी तरह के अनेक चर्म रोग, फोड़े फुंसी को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कितना रुपए की मार्केट में अवेलेबल है, आप इसे किस प्रकार से खरीद सकते हैं। मार्केट के अंदर आपको तीस रुपए की देखने को मिलेगी। आप इसे इजीली किसी भी मेडिकल शॉप, रिटेल शॉप, यहाँ तक कि ऑनलाइन वन एम जी या फिर अमेजन फ्लिपकार्ट से भी मंगा सकते हैं। इसके साथ डॉक्टर की पर्चे की जरूरत नहीं पड़ती है, आयुर्वेदिक है, इसे कोई भी आप नजदीकी मेडिकल स्टोर से जाके आप ले सकते हैं। एक्सपायरी की बात की जाए तो चार साल की एक्सपायरी इसमें देखने को मिलती है। अब जान लेते हैं इसे लगाने का तरीका क्या होता है। जैसे कि आपको दांत, खाज, खुजली या फिर उसी तरह के चर्म रोग हो, फोड़े फुंसी हो, तो उसे क्या करना होता है, रुई पर लपेटी हुई सिलाई zalim lotion में भिगोकर दिन में सिर्फ एक बार लगाएं। दवा लगाते ही सूख जाती है, वह कपड़ों पर दाग नहीं पड़ता। बहुत पुराने जड़ से जमाए हुए रोगों को मिटाने के लिए दिन में दो बार लगातार zalim lotion लगाएं। अगर बहुत पुराना किसी को सोराइसिस है, बहुत पुराने दांत, खाज, खुजली है, तो दिन में दो बार ही लगाने की सलाह दी जाती है। वह तीसरे दिन ओरियन ओरिकेम क्रीम ग्रीन ऑइंटमेंट लगाएं। दो दिन पुनः zalim lotion आवश्यकता अनुसार लगाते रहें। तो आपको क्या करना है कि तीसरे दिन आपको ओरिकेम की ही ग्रीन आई ऑइंटमेंट लगानी होती है और दो दिन बाद फिर से आपको zalim lotion आवश्यकता अनुसार लगाते रहना है। तो आप देखेंगे कि आपकी जो दांत खाज खुजली की समस्या बन रही थी, पुराने पुराने चकते बन रहे थे, वो ठीक होने चालू हो जाएंगे। कुछ इसके साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, कुछ आपको दिक्कत देखने को मिल सकती है, उस बारे में हम जान लेते हैं क्या क्या दिक्कत देखने को मिल सकती है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ इसके जो साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, सबसे पहला साइड इफेक्ट रहता है कि जहां पे आपने स्किन पे ऐसा लगा रहे हैं वहां ज्यादा आपको जलन देखने को मिलेगी, ज्यादा इरिटेशन देखने को मिलेगी, बहुत ज्यादा आपको जलन महसूस होगी, तो ये दिक्कत देखने को मिलती है। साथ साथ ये स्किन को बिल्कुल उड़ा देती है, तो जख्म बनने का चांस रहता है, तो ये भी साइड इफेक्ट आपको इसके साथ देखने को मिलेंगे। साथ साथ कुछ लोगों को ये सूटेबल भी नहीं होती है, तो वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। इसमें थोड़ी और चीजें मैं आपको बताता हूं। स्टोरेज की बात की जाए तो इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर स्टोर करके रखना होता है और किन लोगों के लिए सूटेबल नहीं है, जिनकी स्किन बहुत ज्यादा सॉफ्ट रहती हो, जिनको थोड़ा कट कट जल कट गया हो, कटे पे इसे बिल्कुल नहीं लगाना है, आपको बहुत ज्यादा जलन होगी। साथ साथ एक चीज का बिल्कुल आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर पॉइजन होता है, ये जहर होता है, तो बिल्कुल भी इसे अपने मुंह के अंदर या फिर ऐसे एरिया पे ना लगाएं जहां पे मुंह पे अंदर या फिर आंख के अंदर ये जाने का खतरा हो। अगर गलती से चले जाए तो अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। बिना डॉक्टर की परमिशन के कोई मेडिसिन खुद से ना लें। हमारा चैनल किसी प्रकार से सेल्फ मेडिकेशन यानी खुद से दवाई लेने की सलाह बिल्कुल नहीं देता है, सिर्फ आपकी नॉलेज पर्पज के लिए वीडियो बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार की आपको कांच की शीशी देखने को मिलेगी दस एम एल की। ये आपके पुराने पुराने दांत खाज खुजली पुराने पुराने स्किन इन्फेक्शन, आपको डर्मेटाइटिस रहती हो या फिर किसी प्रकार का आपको दांत खाज खुजली पुराने बने हो, उनको ठीक करने के लिए ये इस्तेमाल की जाती है। तो वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें और साथ साथ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि इस तरह के हम एजुकेशन वीडियो लेके आते रहते हैं। इस तरह की हमने और भी वीडियो डाली हुई है, आप आई बटन पर जाके उसे देख सकते हैं, एंड स्क्रीन पर जाके उनको देख सकते हैं, वॉच कर सकते हैं, उनका लाभ उठा सकते हैं। लेकिन फिर भी कोई मेडिसिन लेने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। हमारा चैनल किसी प्रकार से सेल्फ मेडिकेशन की सलाह बिल्कुल नहीं देता है। साथ साथ हमारा चैनल किसी प्रकार से जिम्मेदार नहीं होगा अगर आप वीडियो देख के कोई भी आप दवाई इस्तेमाल कर रहे हैं। कभी भी आप दवाई इस्तेमाल करें तो एक बार उसकी एक्सपायरी जरूर चेक कर लें, एमआरपी जरूर चेक कर लें कि वो एक्सपायर तो नहीं है। इन चीजों का आप बिल्कुल ध्यान रखें। तो देखते रहिए हमारे चैनल medical guruji को। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।